Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे MA Political Science और JNU का लास्ट ईयर के कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे और इसके साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि आपको जो 75 क्वेश्चंस जो डोमेन के करने पड़ते हैं तो उसमें से आपको कितना सही करना पड़ेगा। तो इसीलिए आप यहाँ पे देख पाइएगा कि यहाँ पे जो है कि लास्ट ईयर का कट ऑफ हम लोगों ने निकाल लिया है Political Science, और इसमें जो है हम लोग हर एक कैटेगरी वाइज जो है डिस्कशन करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों के ये क्वेश्चंस बार-बार आ रहे थे कि सर 75 में कट ऑफ के अनुसार से मुझे कितना सॉल्व करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आप देखिएगा जो JNU का जो कट ऑफ निकलता है वो परसेंटेज के बेसिस पे निकलता है, इसीलिए साइड में उन सारी चीज़ों को हम लोग एक्सप्लेन भी करते चले जाएंगे। तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि JNU जो है परसेंटेज के बेसिस पे परसेंटेज के बेसिस पे जो है कट ऑफ रिलीज करता है। तो परसेंटेज के बेसिस पे क्या हो जाता है, आपके मान लीजिए जैसे 300 क्वेश्चंस, 300 मार्क्स के 75 क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं, तो इसमें आउट ऑफ 300 आपका जो भी स्कोर होता है उसको जो है मान लीजिए कि आपने 240 स्कोर किया है तो 240 डिवाइडेड बाय 300 इंटू आपको 100 करना पड़ेगा, तो इससे आपका 80% जो है निकल जाता है। तो ये एक तरीका है जिस तरीके से आप यहाँ पे देख पाइएगा जो JNU का कट ऑफ है वो इसी प-, इसी तरीके से निकाला जा रहा है। अब यहाँ पे जो कन्वर्जन हो रहा है तो इसी के बारे में हम लोग ने सोचा कि लोगों के क्वेश्चन जो आ रहे थे बार-बार कि आपके को कितना सॉल्व करना पड़ेगा, इन सभी चीजों को हम लोग एक बार डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि आ, इससे पहले की एक वीडियो में हम लोग ने बात की थी कि आउट ऑफ 300 आपको कितना स्कोर करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स के ये क्वेश्चन आ रहे थे सर स्कोर तो ठीक है, आप ये बताइएगा 75 में मुझे कितना सही सही करना पड़ेगा। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे जनरल कैटेगरी की, सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं अनरिजर्व कैटेगरी या जनरल कैटेगरी। तो जनरल कैटेगरी की अगर हम लोग बात करें, जो कट ऑफ आया था 84.66667, तो यहाँ पे जैसे मान के चलिए कि अगर 84.667 आपका जो परसेंटेज है तो 84.667 इंटू जो है आपको 3 से मल्टीप्लाई करना है। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो 84 इंटू 3 आपका 252 हो जाता है। अब 0.667 को 3 से अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो वो रफली प्लस 2 मार्क्स और हो जाता है, तो हो गया आपका 254।
तो 254 अगर हम लोग बात करते हैं कि कितना आउट ऑफ 300 पे एडमिशन हुआ है, तो जो लास्ट कैंडिडेट का जो एडमिशन हुआ है वो, वो 254 के मार्क्स पे होता है। अब क्वेश्चन ये है कि सर इसको क्वेश्चन के रूप में हम लोग कन्वर्ट करें तो फिर कितने क्वेश्चंस हम लोग को 75 में सॉल्व करने पड़ेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि 75 क्वेश्चंस जो हैं और टोटल ईच करेक्ट क्वेश्चन के लिए आपको 4 मार्क्स अवार्ड किए जा रहे हैं। दिस मीन्स 75 इंटू अगर आप 4 करते हैं तो ये 300 हो जाता है। तो यहाँ पे अब आपको अगर निकालना है कि मुझे 75 में कितना सॉल्व करेक्टली करना पड़ेगा, तो इसको सिंपली आप डिवाइडेड बाय 4 कर दीजिए। अगर आप इसको डिवाइड बाय 4 करते हैं तो रफली मान के चलिए कि अराउंड जैसे 60 इंटू फोर करते हैं तो 240 हो जाता है, फिर भी आपके 14 क्वेश्चन बचे हैं। तो मान के चलिए कि अगर आप 64 क्वेश्चन सही करते हैं आउट ऑफ 75, ये इतना सही होना चाहिए, तभी आपका जो है जनरल कैटेगरी में एडमिशन हो पाएगा। तो अब आप समझ पा रहे हैं कि अब नेगेटिव मार्किंग भी है, नेगेटिव मार्किंग में माइनस वन हो जाता है तो आपके वहाँ पे भी मार्क्स जाएंगे। अब ये जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ये तो इतने क्वेश्चन जो आपको 100%, अब ये नहीं है कि इतने सही हो जाएंगे तो आपके एडमिशन हो जाएंगे। अगर मान लीजिए 5 क्वेश्चन आपने गलत कर दिया तो उसके भी माइनस फाइव हो जाएंगे तो वो भी यहाँ से कट जाएगा। तो इसलिए अगर आप 60 जनरल कैटेगरी में है तो यहाँ 64 है, तो कम से कम ये मान के चलिए कि आपके 67 क्वेश्चंस तो करेक्ट होने ही चाहिए। या अगर आप, क्योंकि देखिए अगर आप मान लीजिए 65 करेक्ट करते हैं और 10 क्वेश्चन ऐसा है जो आप गलत कर देते हैं तो इसको माइनस कर दीजिए, तो आपके माइनस टेन मार्क्स हो जाएंगे। 10 मार्क्स का मतलब हो जाता है कि 4.5 क्वेश्चंस आपके गलत हो गए, यानी कि आपका जो है अराउंड 62 क्वेश्चन के अनुसार से ही करेक्ट मार्क्स मिलेगा। तो वो भी एक बहुत बड़ी समस्या है नेगेटिव मार्किंग में, तो उस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना है। इसलिए मैंने आपको बोला कि आउट ऑफ 75 अगर आप जनरल कैटेगरी में है तो कम से कम 67 क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। लेकिन इसमें एक चीज यहाँ पे और इंक्लूड मैं करना चाहूंगा, वो है डेप्रिवेशन पॉइंट। तो ये जो सारा आपका परसेंटेज निकल कर आ रहा है 84.667, इसमें क्या है कि डेप्रिवेशन पॉइंट्स आपके इंक्लूडेड हैं, लेकिन समस्या ये है कि ये सारे डेप्रिवेशन पॉइंट हर एक कैंडिडेट को नहीं मिलता है, कुछ-कुछ कैंडिडेट को ही ये डेप्रिवेशन पॉइंट दिया जाता है। तो अगर आप ऐसे कैटेगरी में हैं जहां पे आप मेल हैं, आपको कोई डेप्रिवेशन पॉइंट नहीं है, दिस मीन्स कि आपके 67, 68 क्वेश्चन तो एट एनी कॉस्ट सही होने ही चाहिए। और ये मिनिमम जो लास्ट कैंडिडेट का एडमिशन हो रहा है उस चीज के लिए मैं आपको बोल रहा हूं।
तो आप समझ सकते हैं कि कंपटीशन लेवल कितना हाई है, क्योंकि टोटल हमारे पास 75 क्वेश्चंस ही हैं। 75 क्वेश्चंस में 67 करेक्ट हो रहा है, दिस मीन्स कि आपको रफली 8 क्वेश्चंस के लिए जो है फाइट करना पड़ेगा कि 8 क्वेश्चन से ज़्यादा अगर आपका गलत हो जाता है। और यहाँ पे ऐसा है कि आप छोड़िए तो नहीं, क्योंकि अगर इस कंडीशन में जहाँ पे आपको लग रहा है कि यहाँ थोड़ा सा डाइसी सिचुएशन है, सही हो सकता है, नहीं हो सकता है, अगर आप क्वेश्चन लीव कर देते हैं तो वो भी एक समस्या है। तो ये सारी चीज़ों को आपको देख के आ, हम लोगों की सजेशन ये होगी कि अगर मान लीजिए आप 67, 68, 100% करेक्ट कर पा रहे हैं तो फिर आ, अगर डाइसी सिचुएशन है तो वहां पे आपको अटेम्प्ट लेना चाहिए, सो that कि रफली आपके पास 65 क्वेश्चंस तो कम से कम बच जाएंगे, क्योंकि 67 करेक्ट क्वेश्चन है, अगर 8 के 8 भी गलत हो गए तो माइनस एट ही हुए, और जैसे 67 करेक्ट किया है तो इसमें से दो क्वेश्चन के इंटू फोर एट मार्क्स माइनस हो जाएंगे, फिर भी आपके पास 65 करेक्ट हो जाएगा और शायद आप मिनिमम कट ऑफ मार्क्स जो है वो क्लियर कर पाए। लेकिन फिर भी वो 67, 68 सही करना अपने आप में एक चैलेंज है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये इम्पॉसिबल है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जिन्होंने लास्ट ईयर हम लोग से कोर्स लिया है, Test Series उन्होंने सॉल्व किया, तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो मेल कैंडिडेट हैं, जनरल कैटेगरी में आके उनका जो है सिलेक्शन हुआ है। तो उस चीज़ का जो है ध्यान रखना है कि हाँ जितना ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व हम कर पाए। अब इसी तरह बात करते हैं अब जो नेक्स्ट कैटेगरी है शेड्यूल कास्ट। तो अब जैसे जो चीज़ समझाने वाली थी वो चीज़ तो समझा दिया है हम लोगों ने। अब क्या करेंगे कि फटाफट जो है अब कन्वर्ट करके लिखते चले जाएंगे। तो शेड्यूल कास्ट की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो कट ऑफ गया था 72, तो 72 इंटू अगर 3 करते हैं तो ये हो जाता है 1216, और डिवाइड बाय अगर हम लोग मान लीजिए 4 कर देते हैं तो ये आ जाता है आपका 54, यानी आउट ऑफ 75 आपको जो है कम से कम 54 क्वेश्चन जो है 100% आफ्टर नेगेटिव मार्किंग। तो आप नेगेटिव मार्किंग को लेके चले कि 57, 58 क्वेश्चन अगर आप कर पा रहे हैं सॉल्व करेक्टली तो फिर आपके चांसेस हैं सिलेक्शन होने के। तो इस पूरे वीडियो में हम लोग अब बातें करेंगे कि पर क्वेश्चन आप पर कैटेगरी आपको कितने क्वेश्चन सही करने हैं। वही अगर आप बात करें शेड्यूल ट्राइब की तो शेड्यूल शेड्यूल ट्राइब का भी उतना ही है 72.33, तो रफली 54 55 क्वेश्चन। अब बात करें पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की तो 60 मान के चलते हैं तो 60 इंटू थ्री आपका हो जाता है 180, और 180 डिवाइडेड बाय अगर आप 4 करते हैं तो आपका जो है अराउंड रफली 45 क्वेश्चन सही होने चाहिए। 45 questions after negative marking, this means आप मान के चलिए कि 47 48 अगर आप सही करते हैं तो चांसेस हैं कि आपके सिलेक्शन हो जाएंगे। लेकिन हाँ, अब ये नहीं कि इसके बाद भी आपके पास 25 क्वेश्चन जो बच रहे हैं उसमें फटाफट नेगेटिव आंख बंद करके टिक लगाने चलिए, इतने नेगेटिव मार्किंग से भी फिर आपका जो है जो ओवरऑल मार्क्स हो रहा है वो कम हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं ओबीसी कैंडिडेट की। तो ओबीसी कैंडिडेट में यहाँ पे आप देखिएगा जो कट ऑफ गया था 79.33, यानी रफली मान लीजिए कि 240 में से दो मार्क्स घटा दीजिए तो 79.33, तो इंटू अगर 3 करते हैं तो 238 रफली बनकर आता है। तो 238 डिवाइडेड बाय अगर हम लोग मान लीजिए 4 करते हैं तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा जो नंबर ऑफ करेक्ट क्वेश्चंस जो हम लोगों को सही सही सॉल्व करने होते हैं, तो वो 59 60 मान के चल लीजिए कि आपको कम से कम 60 क्वेश्चंस जो है आउट ऑफ 75 सॉल्व करने ही है। तो ये तो वो है जो लास्ट कैंडिडेट का जो सही हुआ होगा, लेकिन यहीं पे आप नेगेटिव मार्किंग को लेकर चलें तो 62 से 65 आपके सही होने चाहिए, सो that आपके पास 10 क्वेश्चंस ऐसे बच जाते हैं जो आपको नहीं आता या फिर डाइसी सिचुएशन है, तो आप फिर भी चांस ले सकते हैं कि नेगेटिव मार्किंग के बाद भी आपका कम से कम 60 क्वेश्चंस के मार्क्स तो सही सही आ जाएंगे, जिससे कि आपको एडमिशन मिल पाए। अब नेक्स्ट आ जाता है फाइनली ईडब्ल्यूएस कैटेगरी। तो ईडब्ल्यूएस का 80.66 है, तो इंटू अगर हम लोग मान लीजिए 3 करते हैं तो इनका जो कट ऑफ निकल कर आता है वो है 245। तो 245 डिवाइड बाय अगर हम लोग मान लीजिए फिर से 4 से करते हैं तो ये मान के चलिए कि 60, 61 या 62 ही क्वेश्चन मान लें, तो आउट ऑफ 75 आपके पास 62 क्वेश्चन। तो यहाँ पे फिर मैं बोलूँगा कि आपको कम से कम 65 का मिनिमम सही होना ही चाहिए, इसलिए क्योंकि सो that आपके पास फिर 10 क्वेश्चन है, इसमें आप जो है नेगेटिव मार्किंग आपका हो जाता है माइनस टेन तक भी हो जाता है, तो वो आपका रफली फिर घटकर 62 ऑब्लिक 63 तक सही क्वेश्चन के बेसिस पे आपको मार्क्स जो है अलॉट हो जाएगा 245 को परसेंटेज निकल कर आ जाएगा 81.66। तो ये पूरा प्रोसीजर है जिसको कि आपको फॉलो करना पड़ेगा। अब आप देखिए, आप सिवाय पीडब्ल्यूडी के बाकी किसी भी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, अनरिजर्व्ड हैं, ईडब्ल्यूएस हो, ओबीसी हैं, तो कंपटीशन उतना है कि आपको कम से कम 65 67 क्वेश्चंस तो सही करने ही करने पड़ेंगे। तो एक बार मैं फाइनली सारे कैटेगरी का लिख देता हूँ। अनरिजर्व कैटेगरी का है तो आ, मैं मेरे हिसाब से आपको कम से कम 67 oblique 68 questions out of 75 solve करने ही पड़ेंगे। अगर आप मान लीजिए शेड्यूल कास्ट के हैं, शेड्यूल ट्राइब के हैं, तो इसमें मैं आपको बोलूँगा कि कम से कम 55 क्वेश्चंस आपको सही होने चाहिए आउट ऑफ, ये सारा आउट ऑफ 75 क्वेश्चंस है।
अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे फिर 50 क्वेश्चन सही होने चाहिए। अगर आप ओबीसी हैं या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में है तो कम से कम यहाँ पे भी आपके 64 ऑब्लिक 65 क्वेश्चन जो है सही होने चाहिए, तभी आप सोच सकते हैं कि JNU, JNU MA political science, political science में आपको एडमिशन मिल पाएगा। अब ये सच्चाई है बेस्ड ऑन आपके कट ऑफ के बारे में। तो बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिनको लग रहा है कि अभी तक तैयारी नहीं शुरू की है लेकिन एडमिशन के चांसेस हैं, तो आप देख लीजिए कि 75 क्वेश्चन में आपको रफली कितने क्वेश्चन जो हैं सही सही आंसर करने पड़ेंगे। तो आपको अब ये चीज़ तो क्लियर हो गया होगा कि कट ऑफ कितना जाएगा, परसेंटेज कितना आएगा, आउट ऑफ 75 कितने सही करना और कंपटीशन लेवल कितना हाई है। इसीलिए Exam Treasury की तरफ से ये कोशिश की जाती है कि ये सारी चीज़ें आपको समझाई जाए, बताई जाए कि आप अपने माइंड में ये लगा लें कि मुझे आउट ऑफ 75 कितने क्वेश्चंस सही करने हैं, और अगर आप ये कर पाते हैं तो फिर जो है JNU में सिलेक्शन आपका 100% गारंटीड है। और इसी टारगेट को रीच करने के लिए Exam Treasury की तरफ से जो है test series, question bank, previous papers, study material सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है। तो उसके लिए आपको कॉल या मैसेज करना ऑन द नंबर 8448878849। और जो भी डिटेल्स है regarding the test series question bank वो सब आप यहाँ पे ले सकते हैं। क्योंकि देखिए ऑब्जेक्टिव टाइप एंट्रेंस एग्जाम में लास्ट के मोमेंट में, लास्ट एक मंथ में जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चंस लगाते हैं उतना ज़्यादा चीज़ें क्लियर होती चली जाती है। और Exam Treasury की तरफ से अराउंड 10,000 प्लस क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो ये चीज़ें समझ आ गई हो, आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लें, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें सो that जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होता है वो सारा आपको मिलता रहे। इसके अलावा भी आपके पास कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है regarding anything, so you can give us a call और message on this number and will be sharing all the details. इसके साथ इसके अलावा भी आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप चैनल के कमेंट में जाके कमेंट कीजिए और we will try to answer it as soon as possible. So thank you and we wish you all the best.